हेलो फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में इस bldc fan के बारे में मैं आपको कुछ अच्छा फीचर्स बताने जा रहा हूँ, जो कि आपको normal fan में नहीं मिलेगा। और जैसा कि आप जानते हो, ये remote control fan है और इसमें बहुत सारा प्रोटेक्शन दिया हुआ रहता है। तो इसी के बारे में मैं आपको बताऊँगा, तो आप वीडियो में बने रहना। और इस bldc के बारे में मैं इसका अनबॉक्सिंग वीडियो और इसका इंस्टॉलेशन वीडियो में बना चुका हूँ। यदि आपको वो देखने का मन है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख। हम इस bldc fan के फुल स्पीड में रोटेट करके हाथ डालेंगे, इसमें देखेंगे आखिर क्या होता है। इस bldc fan में पूरा पाँच स्पीड दिया है, वन टू थ्री फोर फाइव। उसके बाद एक बूस्ट का बटन दिया हुआ है। जब आप उसे प्रेस कर दोगे तो ये पूरा फुल स्पीड में रोटेट करना शुरू हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें डायरेक्ट हाथ डाल के देखते हैं, उसके बाद देखते हैं इसमें कौन सा प्रोटेक्शन दिया हुआ है, आखिर क्या होता है इस fan के साथ। ये रुक जाता है, ख़राब हो जाएगा या फिर मेरा हाथ कट जाएगा, लेकिन ये रोटेट करना बंद नहीं होगा। तो चलिए हम देखते हैं आखिर क्या होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस fan को रोकने के लिए सबसे पहले हम टेबल पर चढ़ना होगा, क्योंकि छत में लगा हुआ ये fan और उसे टच करने के लिए हमें छत पे सॉरी टेबल पर चढ़ना होगा। टेबल पर चढ़ चुके हैं और ये अभी फुल स्पीड में रोटेट कर रहा है। अब हम इससे पहले इसे हाथ से रोक के देखते हैं ये क्या होता है, कि रुकता है या फिर नहीं रुकता है, कितना फोर्स इसमें लगाना पड़ता है। देख सकते हो ये आसानी से रुक गया और इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ और ये आसानी से रुक गया। लेकिन जब इसे रोक रहे थे तो मेरा हाथ जो है वो टेम्परेचर ही ये रब के कारण हीट हो चुका था बहुत। लेकिन ये थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हो फिर से रोटेट होना शुरू हो चुका है। अब हम दूसरी बार ट्राई करते हैं। दूसरी बार हम इसके ब्लेड में हाथ डालेंगे और तीसरी बार हम इसमें डायरेक्ट हाथ डालते हैं, देखते हैं मेरे हाथ में कुछ प्रॉब्लम होता है या फिर नहीं होता है, क्योंकि ये high speed fan है तो मेरे हाथ में कुछ होगा या फिर नहीं होगा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। फिर से इसे हम फुल स्पीड में रोटेट होने देते हैं। उसके बाद हम इसे इसके पंखे को रोकेंगे, लेकिन इस बार हम धीरे धीरे हाथ डालेंगे इसके पंख में। उसके बाद लास्ट में फाइनल बार में इसे हम डायरेक्ट इसमें हाथ डाल के देखेंगे। तो आप देख सकते हो ये अभी इसका धीरे धीरे स्पीड कम हो रहा है और ये फाइनली रुक गया। और रुकने के बाद आप देख सकते हो जब भी हम इसे रोकते हैं, फोर्सफुली रोकते हैं, तो ये थोड़ी देर के लिए लगभग दो तीन या पाँच सेकंड के लिए ये रुकता है और फिर से वो रोटेट करना शुरू हो जाता है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आप देख सकते हो इसमें किस तरीके का प्रोटेक्शन दिया हुआ है इस fan में। और ये जो bldc fan है इसका प्राइस जो थोड़ा ज़्यादा है, तो नॉर्मल जो fan होता है वो पंद्रह सौ के आसपास देता है और ये पैंतीस सौ में दिया। लेकिन इसका जो वो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छा है। और, और ये जो बिजली बिल, बिजली बिल जो ये देगा, मतलब कि ये जो, ये जो यूज करता है बिजली वो बहुत ही कम यूज करता है, फिफ्टी परसेंट कम करता है। तो आप इस fan को ले सकते हो। और ये remote control भी है, तो आप घर में किसी भी कोने से या फिर कहीं से भी आप इसे कंट्रोल कर सकते हो। सोए सोए आपको बोर्ड के पास जाने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब हम इसमें लास्ट में फाइनल बार में इसे हम डायरेक्ट हाथ डाल के देखते हैं आखिर इस fan के साथ कुछ प्रॉब्लम होता है या फिर नहीं होता है। चलिए हम डायरेक्ट हाथ डालते हैं। देख सकते हो आप, जब हम डायरेक्ट हाथ डाले तभी मेरे हाथ में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ, लेकिन एक फोर्स सा लगा, लेकिन अभी ये रुक गया। और फिर पाँच छः सेकंड के बाद ये अचानक से चलना शुरू हो चुका है, लेकिन इस fan में भी कुछ नहीं हुआ। इस टाइप का प्रोटेक्शन दिया हुआ है इस fan में। यदि आप अचानक से रुकते हो या फिर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो ये थोड़ी देर के लिए रुक जाएगा, पाँच छः सेकंड के लिए, और फिर से ये चलना शुरू हो जाएगा ये fan.
और इस पर मैंने अनबॉक्सिंग और इंस्टॉलेशन का वीडियो अलग से मैं बना चुका हूँ। यदि आपको देखना है तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हो और परचेज भी कर सकते हो। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।